आप देख रहे हैं NMP News और आपको रखे सबसे आगे कि 2017 में विधान सभा चुनाव में मोधी लगर की बावजूद मोहनलाल गंज सीट पर भारतिय जनता पार्टे को हार का सामना करना पड़ा था लेकिन इस बार सपा ने पूर्व सांसद सुशिला सरोज को मैदान में उता रहा था भाजपा के अमरेश कुमार रावत ने इन्हें 16,736 बोटों से हरा कर एतिहासिक जीत दर्ज की आपको बता दे कि देश की पहली विधान सभा चुनाव के साथ ही मोहनलाल गंज सीट से जीत दर्ज की परमगत सपा की सीट मानी जाती थी मोहनलाल गंज सीट पर भाजपा ने अपना कबजा कर लिया है आपको बता दे कि आजादी के बाद 1951 में इस सीट का गठन हुआ था तब से लेकर आज तक कॉंग्रेस समाजवादी पार्टी बीएस पी इसका एक जुट वोट मिला अम्रेश कुमार रावत ने मोहनलाल गंज विधान सभा सेतेहासे के जीत दर्ज की इंडियास फर्स डिजिटल टीवी मीडिया नभी मुंबाई टाइम्स नियोज ताजा तरीन देश विदेश के खबरों को देखने के लिए यूटीव पर सरच करे एन्एम्टी नियोज एन्एम्टी नियोज को सब्सक्राइब करे प्रेस करे बेल आईकर और 5 उत्रप्रदेश डिली महराश्ट्रा गुरात नभी मुंबाई थारी की ताजा तरीन खबरे सरिफ नभी मुंबाई टाइम्स नियोज पर